आपने ये तो सुनाई नहीं होगा गणेश जी की सून्ड की दिशा का खास मतलब होता है। तयार हैं राज जानने के लिए अगर गणेश जी की सून्ड बाईं और मुड़ी हो तो ये आपके गर के लिए बिलकुल सही है। ये इड़ा नाडी से जुड़ा है जो चांद की शीतलता का प्रतीक है और शांती और सम्रिद धिलाता है। घर वालों के लिए बाई और मुड़ी हुई सूंड का मतलब है शांत और सुखदायक माहौल। लेकिन अगर सूंड दाई और मुड़ी हो तो आपको ये मंदिरों में मिलेगी। ये पिंगला नाडी को दर्शाता है जो सूर्य की उर्जा से जुड़ी है तेज शक्तिशाली और जिसके लिए सही रीती रिवाजों की ज़रूरत होती है। सही तरीके से पूजा करो और आपको जल्दी ही फल मिलेगा और अगर सूंड सीधी हो ये बहुत दुरलब है और ये दर्शाता है कि सुशुम्ना नाडी पूरी तरह से खुली है जो पूर्ण आध्यात्मिक जागरती का प्रतीक है। तो अगली बार जब आप गणेश जी की मूर्ती देखें तो याद रखें ये सिर्फ कला नहीं है ये तो ब्रह्मांडिय ज्यान है जय गणेश।